आपके पशु के छेछड़े आ जाते हैं, इन्फेक्शन हो जाता है थनों में, दूध कम कर जाता है आपका पशु, thanela हो जाता है, तो उस दौरान आप देसी खांड, कितनी, आधा केजी देसी खांड। उसके बाद आपने क्या लेना है, नींबू, पाव नींबू लेना है। उसके बाद आप देखते हो गेहूं का जो ये आटा है मैंने आप लोगों को दिखाया है, इसको ले सकते हो आप 50 से 100 ग्राम के बीच में भी, जो कि मैं टाइम टाइम से अपने पशुओं को देता रहता हूँ। नमस्कार pashupalak साथियों, मैं pravin fauji animal Awaaz YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज की जो वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, आप लोगों को काफ़ी इंटरेस्ट भी रहता है और आप काफ़ी आप लोगों को हमने पहले भी जो नुक्ते दिए हैं उनमें काफ़ी आप लोगों को भाई फ़ायदा पहुंचा है और आप लोगों के जो कमेंट आए थे उन्हीं के आधार पर मैं आज एक नई वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं, ताकि मेरे pashupalak साथियों को, किसान साथियों को बड़ा फ़ायदा पहुँचे। तो आज मैं आप लोगों को सबसे बड़ा जो टॉपिक है मैं ये बताना चाहता हूँ, आपके पशु के छेछड़े आ जाते हैं, इन्फेक्शन हो जाता है थनों में, दूध कम कर जाता है आपका पशु, thanela हो जाता है, तो उस दौरान आप अपना जो घरेलू नुस्खा कैसे अपना सकते हैं और अपने पशुओं को आप स्वस्थ रख सकते हो, तो इस टॉपिक के ऊपर मैं बात करूंगा। तो मेरे किसान साथी, जो मेरे pashupalak साथी जो जुड़े हुए हैं, उनसे मैं ये चाहता हूं कि इस वीडियो को आप शेयर कर देना ताकि सभी पशुपालकों को इसका फ़ायदा पहुंचे। और वैसे भी आप टाइम टाइम से animal awaaz यूट्यूब चैनल पर काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो देखते भी रहते हो। तो दोस्तों हो जाए तैयार, और एक एक जो चीज़ मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं आप उसको लिख भी सकते हैं और अपने पशु पर आजमाइश के भी कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है, अगर आपका पशु बीमार भी नहीं होता है तब भी आप इस नुस्खे को करते हो तो आप देखोगे 3 से 4 दिन में अपने पशु का दूध भी इस नुस्खे से बढ़ा सकते हैं। तो अभी करना क्या है आप लोगों ने, मीठा सोडा लेना है। जैसे मीठा सोडा कितना, 50 ग्राम। और उसके बाद क्या लेना है आपने, देसी खांड, कितनी, आधा केजी देसी खांड। उसके बाद आपने क्या लेना है, नींबू, पाव नींबू लेना है। उसके बाद आप देखते हो गेहूं का जो ये आटा है मैंने आप लोगों को दिखाया है, इसको ले सकते हो आप 50 से 100 ग्राम के बीच में भी। तो अभी आप लोगों ने करना क्या है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, विधि दिखा देता हूँ। इसके अंदर ही आपने ये मीठा सोडा 50 ग्राम होता है जो ये इसके अंदर ही डाल लेना आटे के अंदर। अभी मेरे पास पूरा सामान नहीं है तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, जैसे चाकू से काट करके इसको, और जो पाव नींबू लिए थे हम उन्होंने उसको निचोड़ना उसके रस को, और इसी के अंदर मिक्स करके हमने करना क्या है, इसके अंदर जो पाव नींबू भी मिल गया, इसमें आटे में खांड भी मिल गई और मीठा सोडा भी मिल गया। अभी हमने इसको जो हमने गेहूं का आटा लिया था, ये देखो ऐसे मिक्स कर लेना है। इसमें खांड भी होगी, मीठा सोडा भी हो गया, नींबू का रस भी हो गया। तो मैं जो मेरे pashupalak भाई हैं, किसान भाई हैं, उनको दिखा देता हूँ। जैसे हमने करना क्या है इसको, जैसे हम आटा गूंदते हैं, आटा गूंदते हैं, ऐसे हमने ये मीठा सोडा था जो इसके अंदर जो देसी खांड थी जो हमने ली थी उसको भी ऐसे हमने मिक्स कर लेना है। और जो नींबू का रस हमने निचोड़ा था, जैसे नींबू पानी बनाते हैं, नींबू का रस हमने जैसे निचोड़ा था वो भी इसमें हमने मिक्स कर लेना है। और जैसे जो हमारी आपने देखे होंगे माता बहनें जो रोटी बनाने के लिए आटे को गूंदती हैं, उसी तरह हमने इस आटे को गूंद लेना है और सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों अगर आप इसको चार दिन लगातार देते हो, जो आपके बिटक आती हैं थनों में, जो छेछड़े बन जाते हैं, इन्फेक्शन बन जाता है जिसको हम thanela बोलते हैं, और जैसे थनों में आपको लाल थन हो जाता है, सोजस आ जाता है लेवटी में, अडर में, और आपका पशु दूध भी कम कर जाता है इन्फेक्शन की जैसे शुरुआत ही होती है, तो मैं ये आपको निश्चित तौर पर कहता हूँ, अगर ये उपाय आपने पहले ही कर लिया तो आपका पशु कभी बीमार भी नहीं होगा। और मैं ये कह सकता हूँ जो छेछड़ों की शिकायत थी आपको पशु की अवश्य ठीक हो जाएगी। अगर आ, आपके पशु की कोई शिकायत भी नहीं है तब भी आप इस नुक्ते को देते हो तो मैं ये कह सकता हूँ आपका पशु दूध भी बढ़ाना शुरू कर देगा। तो ये छोटा सा नुक्ता आप लोगों को दोस्तों कैसे लगा ये कमेंट करके आप ज़रूर बताना, और आगे का आप किस टॉपिक के ऊपर अपना वीडियो चाहते हो और किस तरह की आप जानकारी animal awaaz यूट्यूब चैनल पर चाहते हो ये हमारे को कमेंट करके बताएं। तो जैसे मैंने ये जो सारी चीज़ें आप लोगों को बताई थी, इस तरह का जैसे लड्डू बन करके तैयार हो जाता है और आप अपने पशु को किसी को भी दे सकते हो, बड़े चाव से ये अपने आप भी खा लेगा। ये, ये अभी मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। जैसे ये मेरे मुर्रा नस्ल का पशुधन है तो मैं इसको दूंगा तो ये अपने आप भी खा जाएगा। ये देखो, जो कि मैं टाइम टाइम से अपने पशुओं को देता रहता हूँ। मीठा सोडा लेना है, जैसे मीठा सोडा कितना, पचास ग्राम। और उसके बाद क्या लेना है आपने, देसी खांड, कितनी, आधा केजी देसी खांड। उसके बाद आपने क्या लेना है, नींबू, पाव नींबू लेना है। उसके बाद आप देखते हो गेहूं का जो ये आटा है मैंने आप लोगों को दिखाया है, इसको ले सकते हो आप पचास से सौ ग्राम के बीच में भी।
किसान भाइयों और बहनों, pashupalan क्षेत्र में अपनी उन्नति को मजबूत बनाएं। Animall Awaaz के साथ जुड़ जाएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।